डार्क क्लाउड कवर पैटर्न, ठीक है। सो गाइस एक अपट्रेंड मार्केट में चार्ट के ऊपर ही आपको एक बड़ा सा बुलिश कैंडल देखने के लिए मिलेगा, वो एक बेरिश कैंडल देखने के लिए मिलेगा, उसका 50 टू 70 परसेंट कवर करना चाहिए। देखो फिफ्थ हमारा कैंडल बना, वो उसने जो है जो थर्ड कैंडल है उसका लो को ब्रेक किया भाई, यहाँ पे देख सकते हो। तो यहाँ पे आप अपना सेल बना सकते हो, मतलब अपना पुट को यहाँ से बाई कर सकते हो। हो सकता है यहाँ पे एक डॉजी कॉइन बने, हो सकता है यहाँ पे बुलिश बने, हो सकता है यहाँ पे बेयरिश बने, कुछ भी कैंडल यहाँ पे बन सकता है। बेयरिश बनता है लेकिन लो को ब्रेक नहीं करता। एंड यहाँ से बूम करके मार्केट देखो किस तरीके से नीचे। पहले तो गैप अप में आपको डोजी बनते हुए दिखेगा, उसके डोजी के बाद जो कैंडल बनेगा वो गैप डाउन में आपको एक बेरिश कैंडल देखने के लिए मिलेगा। इसका जो रिजल्ट है ना, धांसू रिजल्ट है भाई, 600 पॉइंट डाउन हुए थे, समझ सकते हो कितना, माय गॉड। आप तो गैप अप गैप डाउन दोनों ही देखने को मिलेगा ना, तो डेफिनेटली आई गारंटीड कि यहाँ पे आपको एक बड़ा सा मार्जिन मिलेगा, ठीक है। ये सारे चार्ट पैटर्न को देख के ट्रेड ले सकते हो ना। थ्री व्हाइट सोल्जर बना देता है, देख सकते हो, एक दो तीन, एक छोटा सा कैंडल बना, उसके साइड में और एक रेड कैंडल बना, एंड उसके बाद एक बड़ा सा रेड कैंडल बना। जो जो पहला कैंडल की क्लोजिंग है वहीं पर दूसरे कैंडल की ओपनिंग है, दूसरे कैंडल का क्लोजिंग है, उसके बाद ही तीसरा कैंडल यहाँ पे ओपन होता हुआ।
तो गाइस यार बुलिश एनगल्फिंग ना तीन तरह के बन सकते हैं।
सेकंड आपका कैंडल है जो बुलिश कैंडल है उसका हाई यहाँ पे ब्रेक हो गया, पे कंफर्म हो जाते हो, यहाँ पे आप आराम से जो है अपना एंट्री बना सकते हो धीरे धीरे कर। अब यार बुलिश हरामाई पैटर्न क्या होता है, देखो अनब्रेकेबल कैंडल के बाद यहाँ पे आपकी एक बुलिश कैंडल बन जाती है, और बुलिश कैंडल के बाद फिर से यहाँ पे देखो बुलिश कैंडल का जो हाई है उसको ब्रेक किया, ब्रेक करते ही यहाँ पे आपकी एंट्री होनी चाहिए एंड यहाँ पे आपके स्टॉप लॉस होना चाहिए।
तो भाई बेसिंग पैटर्न जो है आप इसको मतलब हैमर भी कह सकते हो,
उसका जो हाई है थर्ड कैंडल जब भी ब्रेक करेगा तो वहां पे आपकी एंट्री होना चाहिए एंड बूम करके यहाँ से आपके मार्केट बढ़ने वाले हैं।
तो भाई अगर आप ट्रेडिंग सीखना चाहते हो ना, अभी से चैनल को सब्सक्राइब कर लो। हमारे चैनल पे एक, एक सीरीज चल रहा है जहां पे आपको candlestick pattern के बारे में सिखाया जा रहा है। तो अगर आपको ट्रेडिंग सीखना है, एक दिन में आप सीख नहीं सकते, एक रात में आप सीख नहीं सकते, किसी से मोटिवेट होकर आप ट्रेड मत कर देना, आपके पैसे आई गारंटीड के लॉस में ही जाएगा। तो इसके लिए आपको सबसे पहले सीखना पड़ेगा। तो हमारा जो सीरीज चल रहा है candlestick pattern के ऊपर, उसको ज़रूर से देखो। candlestick pattern नाम का एक प्लेलिस्ट हमारे चैनल पे है, उसको देखो एंड फिर सारे के सारे candlestick के बारे में सीखो एंड फिर जाके मतलब ये technical analysis होता है, उसके बाद आप एक्सपीरियंस जरूर से करना। एंड गाइस कोई भी क्वेरीज हो आप सीधा मेरे को Instagram पे पूछो, Instagram का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगा और Telegram चैनल को जरूर से ज्वाइन करना।
एंड भाई देखो सबसे इंपॉर्टेंट बात, अगर आप ट्रेड करना चाहते हो या फिर share market में इन्वेस्टमेंट करना चाहते हो तो उसके लिए आपके पास तो डीमैट ट्रेडिंग अकाउंट होना ही पड़ेगा। तो उसके लिए आपको डीमैट ट्रेडिंग अकाउंट के लिंक डिस्क्रिप्शन में मिलेंगे, वहां पे जाओ, क्लिक करो एंड अपना एक demat and trading account open करो। जैसे कि आपके स्टॉक हो गया, एंजल वन हो गया, ग्रो हो गया, पाई पैसा हो गया, एसबीआई सिक्योरिटीज हो गया, एचडीएफसी सिक्योरिटीज हो गया, आईसीआईसीआई डायरेक्ट हो गया, बहुत सारे ऐसे लिंक्स मैंने डिस्क्रिप्शन में दिए, आपको जो भी पसंद आए आप उनमें से एक ओपन कर लो। एंड एक ओपन करोगे आप मल्टीपल भी ओपन कर सकते हो, कर लेना। तो पहला जो पैटर्न होने वाला है बुलिश एनगॉल्फिंग। तो गाइस यार बुलिश एनगॉल्फिंग ना तीन तरह के बन सकते हैं, तीन तरह से मैं आपको बता देता हूं, उसके बाद हम जो है मार्केट में जाके इसको स्टडी करेंगे, मतलब जो लाइव मार्केट है उसे ओपन करके स्टडी करेंगे। देखो सबसे पहला जो है कैसे बन सकता है, देखो सबसे पहले एक बेरिश कैंडल ऐसा रहेगा, समझ लो ये बेरिश कैंडल है, ठीक है। इसके बगल में ना एक बुलिश कैंडल बनेगा, बहुत ही बड़ा सा एक बुलिश कैंडल बनेगा, ठीक है। तो यहाँ पे देखो इस तरीके का एक बुलिश कैंडल बनेगा, ठीक है। तो यहाँ देखो यहाँ पे जो है ना इसका लो को इसने ब्रेक कर दिया, एक तरह के हो गए। अब दूसरी तरह के उसके लिए फिर से यहाँ पे देखो मेरे को रेड कलर लेना पड़ेगा। यहाँ समझ लो कि इस तरीके का एक बेरिश कैंडल बना, ठीक है। अब बेरिश कैंडल बनने के बाद पहले केस में आप देख सकते हो यहाँ पे जो सेकंड जो कैंडल बना, तो अगर देखो ना तो यहाँ पे ये बुलिश कैंडल का लगभग जो है 70% इसने कवर कर लिया है, ठीक है। 70% को इसने कवर कर लिया, मतलब बॉडी का बात कर रहा हूँ, शेडो की बात नहीं कर रहा। अब सेकंड वाले केस में यहाँ पे देखो ये आपका बेरिश मतलब बेरिश कैंडल है। अब इसका कलर मैं चेंज करके आपको बुलिश कैंडल बना के दिखा देता हूँ। ये वाला जो नेक्स्ट का जो बुलिश कैंडल बनेगा ना वो बहुत ही बड़ा बनेगा, ठीक है, बहुत ही ज़्यादा बड़ा बनेगा, मतलब लगभग जो है यहाँ पे देखो हो सकता है ऐसा थर्टी टू फिफ्टी इस इस टाइप का भी बनता है, ठीक है। तो यहाँ पे देखो इसका ओपनिंग कहाँ है, इसका ओपनिंग मतलब क्लोजिंग कहाँ है, इसका ओपनिंग मतलब ये एक तरह से इनगॉल्फिंग का मतलब क्या रहता है, मतलब जो यहाँ पे जो बुलिश कैंडल रहता है ना वो आपके बेरिश कैंडल को पूरा का पूरा खा गया, ठीक है। तो इस तरीके का भी बन सकता है यार, साथ साथ जो है और एक तरह से बन सकता है, एक डॉजी कैंडल इस तरीके का बनेगा एंड उसके साइड में ना एक बनेगा आपका बुलिश कैंडल जो कि बहुत ही बड़ा रहेगा। बुलिश कैंडल का लो बहुत ही नीचे का मतलब अनब्रेकेबल रहेगा, ठीक है। मतलब ये जो डाउन ट्रेंड मार्केट रहेगा इसमें ये जो बेरिश कैंडल है इसका हर जगह, ठीक है, हर जगह जो तीनों सिचुएशन मैंने आपको दिखाया है ना, तीनों सिचुएशन में आपके जो बुलिश कैंडल है मतलब जो सेकंड कैंडल है उसका जो लो रहेगा ना वो पूरा का पूरा डाउन ट्रेंड में अनब्रेकेबल रहेगा, मतलब इसके नीचे और कोई भी कैंडल नहीं गया होगा, कोई शेडो वगैरह नहीं गया होगा, ठीक है। तो इस तरीके से तीन तरीके से बनेगा। अब तीन तरीके से बनने के बाद आपको ट्रेड कहाँ पे लेना है वो मैं आपको चार्ट में बताता हूँ। चलो अब यहाँ पे आप देख सकते हो लाइव मार्केट में आ चुका हूँ। एक्चुअली मार्केट यहाँ पे रजिस्ट कर रहा था, लेकिन यहाँ पे मार्केट ऊपर से नीचे आया, फिर जो है यहाँ पे थोड़ा लेवल में जा रहा था। एंड जाते जाते भाई यहाँ पे देखोगे ये वाला जो पैटर्न है ना, यहाँ पे आप थोड़ा सा चेक करो, ठीक है। यहाँ पे चेक करो, यहाँ देखो सबसे पहले यहाँ पे एक बेरिश कैंडल आपका बनता है, जो रेड कैंडल मैं इसको आपको जूम करके दिखाता हूँ। यहाँ आप देख पाओगे एक रेड कैंडल यहाँ पे आपका बनता है। एंड उसके बाद जो है एक बड़ा वाला यहाँ पे देखो एक जो बुलिश कैंडल है वो आपका बनता है। एंड अगर आप देखोगे तो यहाँ पे ये जो मतलब ट्रेंड है, ये जो ट्रेंड है यहाँ पे देखो ये अनब्रेकेबल है। यहाँ पे आप देख सकते हो इसका जो लो है ना, इसके लो से भी ये नीचे है, ठीक है। इसका शेडो जो ये आपका बुलिश कैंडल हो गया ना, इसका लो आपका बेरिश कैंडल से भी नीचे है, ठीक है। तो यहाँ पे जो है आप कंफर्म हो गए, ये बेसिकली एक बुलिश इनगॉल्फिंग जो है पैटर्न हो सकता है। यहाँ पे देखो, यहाँ पे ये जो है बेरिश कैंडल आपका छोटा है और बुलिश कैंडल आपका बड़ा है। एंड देन इमीडिएटली ना आपके यहाँ पे एक बहुत ही बड़ा बुलिश कैंडल बन जाते हैं। आप चाहो तो आप यहाँ से भी एंट्री ले सकते हो, आप चाहो तो आप यहाँ से भी एंट्री ले सकते हो, ठीक है। तो अगर आप यहाँ पे एंट्री लोगे तो यहाँ आपका स्टॉप लॉस लेकिन जो है आपका कंफर्म रहेगा, वो आपके बुलिश कैंडल मतलब जो सेकंड कैंडल रहेगा इस वाले पैटर्न में जो सेकंड कैंडल रहेगा बुलिश कैंडल, उसका जो लो रहेगा ना वहाँ पे आपका स्टॉप लॉस रहेगा। आप यहाँ पे भी एंटर कर सकते हो, लेकिन अगर आप कंफर्म होना चाहते हो तो यहाँ पे जाके आप कंफर्म हो सकते हो, यहाँ से आप एंट्री ले सकते हो। इसका हाई को यहाँ पे ब्रेक कर दिया, अब मतलब जो सेकंड आपका कैंडल है, जो बुलिश कैंडल है, उसका हाई यहाँ पे ब्रेक हो गया। अब क्या करना है, आप यहाँ पे कंफर्म हो जाते हो, यहाँ पे आप आराम से जो है अपना एंट्री बना सकते हो। एंट्री बनाने के बाद आप देखो मार्केट का हालत देखो भाई, यहाँ से मार्केट अगर आपने यहाँ पे भी एंट्री लिया रहेगा तो यहाँ से मार्केट देखो किस तरीके से ऊपर गया, धीरे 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 करके करके ऊपर की तरफ ही गया है, ठीक है। तो ये था भाई आपका बुलिश एनगॉल्फिंग पैटर्न। तो एक बुलिश एनगॉल्फिंग पैटर्न एक दिन में भी चेंज कर सकता है, या फिर जो है पाँच मिनट, दो मिनट, चार मिनट, कुछ भी टाइम ले लो, आपके कुछ भी टाइम फ्रेम पे वो काम करता है। तो आप ज़रूर से इसको चेकआउट करना। चलते हैं अपने दूसरे वाले पैटर्न पे, ठीक है। अब यार बुलिश हरामाई पैटर्न क्या होता है, देखो सबसे पहले देखो यहाँ पे एक डाउन ट्रेंड मार्केट में भाई नीचे आके एक बड़ा सा बन जाता है, बेरिश कैंडल बन जाता है, ठीक है। अब इस वाले बेरिश कैंडल के बाद ना
एक मतलब बॉडी का जो है
50% से एबव 70% से कम जो है यहाँ पे आपका एक मतलब बुलिश कैंडल बन जाता है।
सबसे पहले एक बड़ा सा बेरिश कैंडल, उसके साइड में एक बुलिश कैंडल, जो बुलिश कैंडल बनेगा वो
जो बेरिश कैंडल है उसका 50 टू 70 परसेंट या 50 टू 50 परसेंट का होगा तो भी रहेगा, ठीक है। लेकिन उसके बाद ना आपको फिर से और एक बेरिश कैंडल देखना माँगता, जो कि आपका हो जाएगा यहाँ पे आपकी मतलब कंफर्मेशन के लिए, ठीक है। तो यहाँ पे कंफर्मेशन मतलब जब भी आपका सेकंड कैंडल का जो हाई है वो ब्रेक करेगा थर्ड कैंडल, या फिर जो है आपके थर्ड कैंडल जब भी मतलब ख़त्म होगा तब आपकी एंट्री हो जाएगी। एंड जो आपके लंबा सा बेरिश कैंडल रहेगा ना उसके नीचे आपका स्टॉप लॉस रहेगा, ठीक है, क्योंकि उसका जो स्टॉप लॉस है ना वो अनब्रेकेबल है। इस वाले डाउन ट्रेंड में देखो, डाउन ट्रेंड में अनब्रेकेबल मतलब जो है उसके नीचे और कोई भी कैंडल नहीं गया, ठीक है। तो उसके नीचे यहाँ पे आपका स्टॉप लॉस रहेगा।
ये जो है आपके डेली चार्ट में भी काम करेगा, पाँच मिनट, दस मिनट या फिर दो मिनट, पाँच मतलब एक मिनट का चार्ट में भी काम करेगा। आप कुछ भी चार्ट यूज़ कर सकते हो, ठीक है।
थर्ड कैंडल स्टार्टिंग में भी आप एंट्री ले सकते हो, मतलब मतलब जो सेकंड कैंडल है बुलिश कैंडल उसका जो हाई है उसको जब भी ब्रेक करेगा जो थर्ड कैंडल है वो, तभी आप यहाँ पे एंट्री ले सकते हो, या फिर थर्ड कैंडल के जो है एंड के बाद भी आप यहाँ पे एंट्री ले सकते हो। अगर आप यहाँ पे एंट्री लेते हो तो देखोगे यहाँ से आपके मार्केट जो है अप ट्रेंड में कन्वर्ट हो जाएगा। तो यहाँ पे देखो मैं आपको मार्केट में भी जाके दिखा देता हूँ। तो यहाँ पे भाई लाइव मार्केट में आप यहाँ पे देख सकते हो ये वाला एक पैटर्न बना है। देखो भाई ये डाउन ट्रेंड मार्केट था, अरे यहाँ पे लंबा सा एक आपका बन गया क्या bullish candle, sorry bearish candle बन गया। अब इस वाले बियरिश कैंडल देखो, बियरिश कैंडल का जो लो है ना वो पूरा का पूरा डाउन ट्रेंड में अनब्रेकेबल है, ठीक है। तो अनब्रेकेबल मतलब उसके नीचे और कोई भी कैंडल नहीं गया, ठीक है। तो अनब्रेकेबल कैंडल के बाद यहाँ पे आपके एक बुलिश कैंडल बन जाती है, और बुलिश कैंडल के बाद फिर से यहाँ पे देखो बुलिश कैंडल का जो हाई है उसको ब्रेक किया, ब्रेक करते ही यहाँ पे आपकी एंट्री होनी चाहिए एंड यहाँ पे आपके स्टॉप लॉस होना चाहिए। जो आपके बेरिश कैंडल है पहला वाला, वो वाला कैंडल का जो लो रहेगा उसमें आप स्टॉप लॉस लगा देना। एंड यहाँ पे सेक, जो आपके सेकंड कैंडल है बुलिश कैंडल उसका जो हाई थर्ड कैंडल जब भी ब्रेक करेगा तभी आपको सिंपल से यहाँ पे एंट्री करना है। एंड देखो बूम करके एकदम मतलब यहाँ पे आप ना one is to two, one is to three का जो है आप पाँच मिनट के चार्ट देख रहे हो तो वो one is to two, one is to three का आप आराम से प्रॉफिट बुक कर सकते हो बिल्कुल और बिल्कुल एकदम कम टाइम में, पाँच से दस मिनट के टाइम में, ठीक है। तो दैट्स इट गाइस, ये था भाई बुलिश हरामी candlestick pattern. अब हम आपको बताएंगे पेयर्सिंग पैटर्न के बारे में, ठीक है। तो चलो देखते हैं पेयर्सिंग पैटर्न क्या है। तो भाई पेयर्सिंग पैटर्न जो है आप इसको मतलब हैमर भी कह सकते हो भाई, हैमर जैसा काम करता है ना, सेम का सेम वैसा ही काम करता है।
यहाँ पे एक डोजी बना एंड डोजी के इमीडिएटली बाद जो है यहाँ पे आप देख सकते हो एक बड़ा सा जो है बुलिश कैंडल बना। एंड यहाँ पे देखो बड़ा सा बुलिश कैंडल जब भी अपना हाई ब्रेक करेगा थर्ड कैंडल
में जब भी हाई को ब्रेक करेगा ना तो यहाँ पे आपकी एंट्री होगी। एंड ये एक तरह से आप इसको कह सकते हो एक हैमर, ठीक है, हैमर या फिर हैंगिंग मैन भी हो सकता है, ठीक है। तो इस तरीके से देखो जब भी मतलब यहाँ पे आपको स्टॉप लॉस लगा देना है, जो डॉजी कॉइन है उसका जो मतलब लो रहेगा वहाँ पे आपको लगा देना है स्टॉप लॉस। एंड ऊपर का जो आपका सेकंड वाला बुलिश कैंडल रहेगा उसका जो हाई है थर्ड कैंडल जब भी ब्रेक करेगा तो वहाँ पे आपकी एंट्री होना चाहिए। एंड बूम करके यहाँ से आपके मार्केट बढ़ने वाले हैं।
थ्री व्हाइट सोल्जर पैटर्न, ये बहुत ही बढ़िया पैटर्न है भाई। देखो एक डाउन ट्रेंड मार्केट समझ लो कि इस तरीके से मार्केट डाउन आ रहा है, ठीक है। अब सडनली यहाँ पे समझ लो कि एक जो है आपके बुलिश कैंडल बनते हैं, छोटा सा एक बुलिश कैंडल बनता है एंड बुलिश कैंडल के इमीडिएट बाद भाई और एक बुलिश कैंडल बनता है। इस वाले बुलिश कैंडल से ये थोड़ा सा बड़ा होना चाहिए, ठीक है। एंड then भाई फिर से और एक यहाँ पे बुलिश कैंडल बनता है। तो लगातार यहाँ पे आपका तीन तीन बुलिश कैंडल अगर बन गया इस तरीके से। एंड भाई मैं आपको रूल भी बता देता हूँ, देखो ये पहला जो बुलिश कैंडल है पूरा डाउन में बना है ना, तो इसकी जहां पे क्लोजिंग होगी ना वहीं पे जो है दूसरे स्टिक का आपका स्टार्टिंग पॉइंट मतलब ओपनिंग पॉइंट बनेगा। एंड वहां से ये ऊपर तक जाएगा, चाहे शैडो बनाए कुछ भी बनाए, नीचे जाए फिर शैडो बनाए कुछ भी बनाए, ठीक है। लेकिन यहाँ पे जब यहाँ क्लोज हो जाएगा ना तो उसके ऊपर जो थर्ड कैंडल हमारा होगा वो सेकंड कैंडल से जहाँ पे सेकंड कैंडल जहाँ पे एंडिंग हुआ था मतलब क्लोजिंग हुआ था उसके ऊपर ही ओपनिंग होगा उसका, ठीक है, उसके ऊपर उसका ओपनिंग होगा। एंड ये वाला कैंडल भाई उससे भी थोड़ा सा बड़ा होने वाला है। तो ये जो तीन तीन कैंडल आप देख रहे हो यहाँ पे स्टॉप लॉस आप लगा सकते हो। नीचे जो पहला कैंडल रहेगा पहले कैंडल का, एंड भाई ये वाला कैंडल का जो है ना जो शेडो होगा ना, जो मतलब जो लो बनाएगा वो भाई पूरा ये डाउन ट्रेंड में अनब्रेकेबल होना चाहिए, ठीक है, अनब्रेकेबल, इसका ध्यान रखना। तो यहाँ पे आप स्टॉप लॉस यूज़ कर सकते हो। भाई मैं तो स्टॉप लॉस यूज़ नहीं करता, मैं आपको लाइव दिखाऊंगा कि मैं जब भी ट्रेड करता हूँ ना स्टॉप लॉस का यूज़ करता ही नहीं हूँ, ठीक है। तो ये भी आप आप कर सकते हो भाई, आप कर सकते हो, क्योंकि आपका जो है पहले पहले कर रहे हो ना, तो यहाँ पे लॉसेस कम करने के लिए स्टॉप लॉस का यूज़ करते हैं, बट मैं नहीं करता स्टॉप लॉस का यूज़, ठीक है। तो अगर आप स्टॉप लॉस इसमें यूज़ कर रहे हो तो यहाँ पे जो पहला वाला कैंडल रहेगा बुलिश कैंडल, उसके नीचे पूरा जो जहाँ पे लो बनाएगा वहाँ पे स्टॉप लॉस यूज़ करना। लेकिन ये भी ध्यान में रखना कि इसका जो एंड है ना, मतलब इसका जो लो है ना, वो ये लो मतलब डाउन ट्रेंड मार्केट में, बेरिश मार्केट में अनब्रेकेबल होने चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पे देखो और एक चीज़ आपको ध्यान देनी है कि जो मार्केट यहाँ पे नीचे आ रहा था, बेरिश आ रहा था, तो यहाँ पे ना आपके कम से कम 20 कैंडल बनने चाहिए। 20 कैंडल के बाद अगर ऐसा पैटर्न बनता है तो यहाँ से ना ये लंबा जाने वाला है, ठीक है। चाहे आप 5 मिनट का देखो, 10 मिनट का देखो, 15 मिनट का देखो, या फिर आप जो है वन डे का देखो, तो ये सारे के सारे चार्ट में काम करता है एंड एक ऐसा स्ट्रांग सिंबल है, आपको बिलीव में अभी मैं आपको मार्केट में जाके दिखाता हूं कि कितना स्ट्रांग इसका जो है सिंबल है, ठीक है। सो गाइस यहाँ पे आप देख सकते हो पाँच मिनट का चार्ट ओपन है, निफ्टी फिफ्टी का यहाँ पे चार्ट मैंने ओपन करा हुआ है, ठीक है। एंड भाई यहाँ पे आप देख पाओगे ये जो है मार्केट की मतलब यहाँ पे क्लोज हुआ था एंड भाई ट्वेंटी नाइन को यहाँ पे मार्केट गैप गैप अप में ओपन हुआ एंड ओपन होते ही आप देखो सबसे पहले यहाँ पे क्या करता है, ये जो है मार्केट कल को जो है बहुत ज़्यादा बियरिश था, बहुत ज़्यादा तो नहीं कह सकते बट बियरिश था, ठीक है। मार्केट बहुत ही बियरिश था एंड यहाँ से थोड़ा सा मतलब यहाँ पे जो एंडिंग टाइम में थोड़ा सा बुलिश हो जाती है मार्केट, मतलब ये जो है लास्ट को ओपन हुआ था जिस दिन, उस दिन की बात कर रहा हूँ, गुरुवार को, ठीक है। तो उसके बाद देखो आज मतलब 29 तारीख को जब मैं ये वीडियो बना रहा हूँ ना, तो यहाँ पे देखो गैप अप में मार्केट ओपन हुआ एंड पहले ही यहाँ देख सकते हो थ्री व्हाइट सोल्जर बना देता है, देख सकते हो एक दो तीन। तो यहाँ पे अगर देखा जाए ना तो तीनों के यहाँ पे जो पहला कैंडल है, पहला कैंडल पे ही आपको स्टॉप लॉस लगानी थी एंड यहाँ पे देखो पहले ही आपके थ्री व्हाइट सोल्जर कैंडल बनता हुआ, पैटर्न बनता हुआ यहाँ पे आप देख पाओगे। एंड इस वाले पैटर्न के बाद भाई आप पूछो ही मत, आज के मार्केट तो भाई मार्केट ने आज धमाल मचा दिया, ठीक है। यहाँ से देखो, यहाँ से सीधा यहाँ तक गया भाई, कहीं से कहीं पर मुझे ऐसा कभी भी नहीं लगा कि मार्केट यहाँ से नीचे आने वाला है, ठीक है। कहीं से भी मार्केट नीचे नहीं आया भाई, थोड़ा सा ऊपर गया, थोड़ा सा यहाँ पे कहीं पर ये रजिस्ट भी नहीं किया मार्केट, थोड़ा बहुत अगर देखोगे तो यहाँ पे रजिस्ट कर रहा था मार्केट थोड़ा सा, इस वाले जगह में अगर आप देखोगे तो थोड़ा सा यहाँ पे मार्केट रजिस्ट कर रहा था, ठीक है। इसके अलावा आप फुल डे में कहीं पर भी नहीं देखोगे ये वाला जो पैटर्न है ना, थ्री वाइट सोल्जर। इसके बाद भाई आज तो पूरा धमाल मचा दिया, जिस किसी ने भी यहाँ पे बाय बनाया था भाई उसका तो आज बल्ले बल्ले हो गया, ठीक है। तो इस तरीके से लाइफ चेंजिंग है ये भाई, ये जो पैटर्न है ना लाइफ चेंजिंग है। एंड मुझे ऐसा लगता है भाई कल जो है हो सकता है कि गैप अप ओपन हो, लेकिन मुझे ऐसा लग रहा है, ज़्यादा लग रहा है कि आज मतलब कल जो है गैप डाउन ही ओपन होगा, तो उसके बारे में हम बात नहीं कर रहे, हम बात कर रहे हैं इस वाले पैटर्न की। ये जो पैटर्न है इसने पूरा धमाकेदार मजाक बना दिया पूरा बिल्कुल, ठीक है। तो ये था भाई थ्री वाइट सोल्जर पैटर्न। अभी मैं आपको बताता हूँ और एक पैटर्न जो कि एक बुलिश मार्केट को बेरिश कर सकता है, मतलब यहाँ पे आप सेल बना सकते हो। यहाँ पे तो आपको ये जो है थ्री वाइट सोल्जर, इसमें आप क्या कर सकते हो, बाय बना सकते हो, मतलब अपना कॉल को खरीद सकते हो। एंड अब जो बताऊंगा वो आप पुट को खरीद सकते हो, ठीक है। अभी अभी जो थ्री वाइट सोल्जर के बारे में बात कर रहा था, ये बिल्कुल उसका ऑपोजिट है भाई। एक समझ लो कि एक अप ट्रेंड मार्केट जा रहा है, मतलब एक बुलिश मार्केट यहाँ पे आपको देखने के लिए मिल रहा है, ठीक है। बुलिश मार्केट यहाँ पे देखने के लिए मिला एंड भाई बुलिश के ऊपर मतलब ये मार्केट यहाँ से ऊपर जाता है, ऊपर जाने के बाद यहाँ पे एक रेड कैंडल बनता है, मतलब एक बियरिश कैंडल बनता है, ठीक है।
अब बियरिश कैंडल के बाद और एक बियरिश कैंडल बनता है, उससे बड़ा बनेगा एंड then फिर और एक बियरिश कैंडल यहाँ पे देखने के लिए मिलेगा। एंड यहाँ पे भी रूल एकदम सेम ही है। सबसे पहला जो बियरिश कैंडल बना उसके ऊपर मतलब उसने जहाँ पे अपने को क्लोज किया, उसने जहाँ पे अपने को क्लोज किया, यहाँ से इसका ओपनिंग था, यहाँ पे क्लोज हो गया, ठीक है। तो उसके ऊपर ही यहाँ पे ओपनिंग होगा, जो दूसरा कैंडल होगा, दूसरा जो रेड कैंडल मतलब बेरिश कैंडल होगा, उसका भी ओपनिंग यहाँ पे होगा एंड यहाँ पे क्लोजिंग हो जाएगा। एंड दूसरे कैंडल के जहाँ पे क्लोजिंग होगा वहीं से ही तीसरा कैंडल की ओपनिंग होगी। चाहे यहाँ पे शेडो बनाए, कुछ भी बनाए, लेकिन आपको ओपनिंग एंड क्लोजिंग की ध्यान रखना पड़ेगा। एंड ये जो पहला वाला कैंडल हमारा रहेगा उससे सेकंड वाला कैंडल थोड़ा सा बड़ा या फिर छोटा हो सकता है, लेकिन थर्ड वाला जो कैंडल हमारा रहेगा वो निश्चित से दोनों से ही बड़ा रहना चाहिए। एंड भाई ये जो अप ट्रेंड मार्केट है, जो बुलिश मार्केट है, इसमें आपके ट्वेंटी मतलब कैंडल्स भी होने चाहिए। ये मतलब इसको भी आप फॉलो करना। एंड भाई इस वाले अप ट्रेंड मार्केट में ये जो पहला वाला बुल बियरिश कैंडल रहेगा, इसका जो लो, इसका जो हाई बनेगा ना वो अनब्रेकेबल होगा। तो यहाँ पे अपना स्टॉप लॉस बनाओ, स्टॉप लॉस लगाओ एंड यहाँ से आप मार्केट में एंट्री कब लोगे, जो तीनों के तीनों कैंडल बन जाएंगे, तीनों के तीनों कैंडल बनने के बाद जो आपका फोर्थ कैंडल स्टार्ट होगा वहाँ पे आप अपनी एंट्री बना सकते हो, मतलब यहाँ पे आप सेल कर सकते हो। एंड भाई वंस आप यहाँ पे सेल करते हो तो यहाँ से देखोगे कि बूम करके आपके मार्केट वन डे के चार्ट में भी धांसू काम करता है, ठीक है, पूरा का पूरा डाउन में जाएगा वहां से मार्केट, ठीक है ना गाइस। तो चलो मैं आपको लाइव जो है चार्ट पे जाके दिखा देता हूं, मार्केट में जाके दिखाता हूं। भाई सिंपली यहाँ पे आप देख सकते हो ये एक अप ट्रेंड मार्केट था एंड अप ट्रेंड मार्केट में देखो सबसे पहले एक डोजी कॉइन बनता है। डोजी तो नहीं कहा जा सकता इसका, क्योंकि इसका जो विड्थ है वो है ही नहीं, जो आपका शेडो कहते हैं वो शेडो तो है ही नहीं। मैं इसको थोड़ा सा जूम कर लेता हूँ, आप पहले देख लो। ये एक अप ट्रेंड मार्केट था एंड यहाँ से भाई ये डाउन ट्रेंड में कन्वर्ट हो गया है। मैं आपको इसको जूम करके ठीक से सही से समझाता हूँ। देखो जूम मैंने कर लिया। सबसे पहले देखो एक छोटा सा कैंडल बना, उसके साइड में और एक रेड कैंडल बना एंड उसके बाद एक बड़ा सा रेड कैंडल बना, जो कि सारे के सारे कैंडल्स के ओप देख सकते हो आप। जो पहला कैंडल की क्लोजिंग है वहीं पर दूसरे कैंडल की ओपनिंग है एंड जो पहला कैंडल का जो है मतलब दूसरे कैंडल का क्लोजिंग है उसके बाद ही तीसरा कैंडल यहाँ पे ओपन होता हुआ थोड़ा सा नीचे जाके, ठीक है, गैप डाउन में थोड़ा सा यहाँ पे देख सकते हो आप, गैप डाउन में ही तीसरा कैंडल यहाँ पे खुला एंड यहाँ पे तीसरा कैंडल बनते ही चौथा कैंडल में आप यहाँ पे आप पुट को बाई कर सकते थे, यहाँ पे आपको सेल करनी है एंड यहाँ से देखोगे मार्केट लंबा सा नीचे जाएगा। जूम आउट करता हूँ, देखो जूम आउट करने के बाद आपको पता चलेगा कितना नीचे गया है, ठीक है, धीरे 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 गया है लेकिन बहुत ज़्यादा नीचे गया है। तो इस तरीके से तो इस वाले पैटर्न को कहते हैं थ्री ब्लैक काउ। याद रखना भाई, शूटिंग स्टार को समझेंगे।
अब शूटिंग स्टार होता क्या है, सब तो सबसे पहले देखो, अगर यहाँ पे मार्केट आप में जा रहा है, समझ लो यहाँ पे मैं आपको कलर चेंज करके भी दिखा देता हूँ, जब भी मार्केट ऊपर जाता रहेगा तो सारे के सारे जो कैंडल्स है ना वो ग्रीन कैंडल्स बनता रहेगा भाई, ग्रीन एंड ब्लैक भी हो सकता है, ठीक है। मार्केट पूरा ऊपर जा रहा है अभी के टाइम में, कोई सा भी हो, जो आपके फिन निफ्टी हो गया, बैंक निफ्टी हो गया, या फिर आप किसी में भी मतलब ट्रेडिंग कर रहे हो, तो यहाँ पे भाई एक जो फॉर्मूला है वो है भाई, अगर आप पाँच मिनट का, हो सकता है कि आप पाँच मिनट का देख रहे हो, दो मिनट का देख रहे हो, पंद्रह मिनट का चार्ट देख रहे हो, तो क्या होना आपको ना मिनिमम सा मिनिमम जो है बीस कैंडल यहाँ पे देखना पड़ेगा। ट्वेंटी कैंडल के बाद अगर ऐसा फॉर्मेशन बनता है तो डेफिनेटली गारंटी देता हूं कि यहां से मार्केट नीचे जाने वाला है एंड गारंटी जाने वाला है भाई। ऊपर आने के बाद यहां पे भाई एक बहुत बड़ा सा एक कैंडल बनेगा, ठीक है। लेकिन ये कैंडल जो है बुलिश भी हो सकता है या फिर बेरिश भी हो सकता है, ठीक है। बुलिश बेरिश का तो आपको पता रहेगा, अगर कोई भी कैंडल मतलब नीचे से ओपनिंग होके ऊपर जाके क्लोज हो जाता है तो वो हो जाती है आपकी बुलिश कैंडल, और जो वाला कैंडल आपके ऊपर से स्टार्ट होके नीचे आके खत्म हो जाता है, मतलब क्लोज हो जाता है, वो होता है आपका बेरिश कैंडल, ठीक है। तो यहाँ पे देखो हम एक बुलिश कैंडल का एग्जांपल लेते हैं, तो ठीक है ना गाइस, समझ लो कि यहाँ से ये स्टार्ट हुआ था एंड ऊपर तक गया, लेकिन ऊपर ये खत्म नहीं हुआ, फिर से नीचे आ गया और यहाँ पे आके क्लोज हो गया, ठीक है। तो यहाँ पे क्लोज हो गया, तो यहाँ इस टाइप का एक कैंडल भाई बनेगा, ठीक है। बॉडी टू शेडो का जो रेशियो रहेगा ना वो रहेगा भाई शेडो सेवेंटी टू एटी परसेंट का शेडो रहेगा भाई, ठीक है। एंड जो बॉडी रहेगा वो रहेगा भाई थर्टी टू ट्वेंटी परसेंट का बॉडी रहेगा, ठीक है। तो इतने परसेंट का आपका बॉडी रहेगा, इतने परसेंट का आपका शेडो रहेगा। ये हो गया आपका भाई शूटिंग स्टार। अब आपको ट्रेड कब लेना है, देखो ट्रेड आपको कब लेना है वो मैं आपको बता देता हूं। अब इसके बाद ना यहाँ पे नेक्स्ट में आपका एक बेयरिश कैंडल बनेगा, ठीक। बेयरिश कैंडल ये कंफर्मेशन कैंडल है आपके। तो इसके बाद जो तीसरा आपका बेयरिश कैंडल बनेगा वो जब भी सेकंड बेयरिश कैंडल का लो को यहाँ पे ब्रेक करेगा ना, यहाँ पे आप सेल करोगे, ठीक है। मतलब आपका जो पुट है वो आप यहाँ पे बाय करोगे, ठीक है। तो यहाँ से देखोगे आप मार्केट जो है बूम करके नीचे जाएगा, एकदम गारंटी। लेकिन ये जो फॉर्मूला है 20 कैंडल का फॉर्मूला ज़रूर से आप फॉलो कर लेना, लाइव मार्केट में जाके देखते हैं, ठीक है। तो गाइस यहाँ पे देख सकते हो ये है बैंक निफ्टी का पाँच मिनट का चार्ट आप देख रहे हो, ठीक है। अब पाँच मिनट का चार्ट में तो यहाँ पे गाइस देख सकते हो ये भाई आपका मॉर्निंग स्टार हो सकता है। यहाँ पे देखो यहाँ से मार्केट जो है यहाँ तक ऊपर तक गया था, ठीक है। तो ये एक अप ट्रेंड मार्केट था एंड यहाँ पे देखो एक एक शूटिंग स्टार बनता है। एंड भाई शूटिंग स्टार का जो है हो सकता है कि शेडो थोड़ा सा बहुत ज़्यादा है, लेकिन ये शूटिंग स्टार जैसा काम ही करेगा। देखो काम क्योंकि यहाँ पे थोड़ा शेडो ज़्यादा है तो इसके लिए देखो यहाँ पे ना थोड़ा सा मतलब वन टू टू का profit आप यहाँ पे ले सकते थे अगर आप यहाँ पे मार्केट में एंटर करते तो, ठीक है। तो देखो मैं आपको बता देता हूँ कैसे। सबसे पहले देखो यहाँ पे इसका शेडो देखो तो भाई ये रहा आपका शूटिंग स्टार, उसके बाद ये एक बेरिश कैंडल आपका बना एंड बेरिश कैंडल का जो लो है, लो को यहाँ पे ब्रेक करा, यहाँ पे आप जो है सेल कर सकते हो, मतलब आप पुट को बाई कर सकते हो यहाँ पे, ठीक है। तो यहाँ पे अगर आप पुट को बाई करते हो तो यहाँ से लेकर यहाँ तक आप वन टू टू का वन टू वन का जो है यहाँ से profit आप निकाल सकते हो, आराम से निकाल सकते थे। तो यहाँ पे मैं मार्केट में अगर ढूंढूंगा ना तो इससे भी बहुत ही अच्छा खासा शूटिंग स्टार हमको देखने के लिए मिलेगा, इवनिंग स्टार। तो इवनिंग स्टार को अभी हम समझते हैं, ठीक है। तो भाई शूटिंग स्टार से जो है इवनिंग स्टार का पावर बहुत ही ज्यादा है, क्योंकि अकेले दम पर इवनिंग स्टार पूरा का पूरा मार्केट को मतलब ये ना काम करेगा, आपका डेली चार्ट में काम करेगा, पंद्रह मिनट, पांच मिनट, दस मिनट, एक मिनट किसी भी चार्ट में इस्तेमाल कर सकते हो। तो भाई यहाँ पे देखो एक अप ट्रेंड मार्केट जा रहा है, समझ लो कि ये एक अप ट्रेंड मार्केट है। अप ट्रेंड मार्केट में आपको देखेगा एक मतलब ऊपर ही आपको एक बड़ा सा बुलिश कैंडल देखने मिलेगा एंड बुलिश कैंडल के बाद भाई एक डोजी कैंडल बनेगा। अब डोजी कैंडल क्या है वो तो मैंने चार पांच प्रकार के डोजी कैंडल होते हैं, ड्रैगन फ्लाई वगैरह बहुत सारे मैंने आपको बताया हुआ है, तो वो वाला आप देख सकते हो मेरे प्लेलिस्ट में है, जिसमें जो है आपको पता चलेगा। उसमें मतलब मॉर्निंग स्टार के बारे में मैंने बात की थी, तो उस वाले वीडियो में आप देख सकते हो डोजी कॉइन कितने प्रकार के होते हैं, ठीक है। तो डोजी कॉइन बनेगा भाई, लेकिन देखो यहाँ पे ये वाला जो बुलिश कैंडल है, ये बुलिश कैंडल यहाँ पे ओपन हुआ था, यहाँ पे क्लोज हुआ, तो ये एक बुलिश कैंडल है, लेकिन यहाँ पे क्लोज हुआ, लेकिन जो आपका डोजी बनेगा ना वो उसका ओपनिंग भाई थोड़ा सा ऊपर से ही होगा, ठीक है, इस टाइप का बनेगा, उसका थोड़ा सा ऊपर से ही होगा, तो यहाँ से इतना तक गैप रहेगा, ठीक है। तो इसे कहते हैं क्या, गैप अप में जो है नेक्स्ट कैंडल आपका बनेगा, जो डोजी कैंडल आपका बनेगा वो गैप अप में बनेगा, ठीक है। तो यहाँ पे गैप अप में बनने के बाद इस टाइप का एक डोजी कैंडल बना। उसके बाद देखोगे और एक देखो ये स्ट्रॉन्ग candlestick pattern है, इसके बाद ना डेफिनेटली लंबा सा एक डाउनफॉल आएगा, ठीक है। तो उसके बाद क्या होगा, और एक आपको बियरिश कैंडल मिलेगा, ठीक है। इस टाइप का एक बड़ा सा आपको बियरिश कैंडल यहाँ पे देखने के लिए मिलेगा, नेक्स्ट जो कैंडल रहेगा। लेकिन जो बियरिश कैंडल बनेगा ना वो भी जहाँ पे आपका डोजी खत्म हुआ था, मतलब डोजी का जो बॉडी क्लोज हुआ था वहाँ से ओपन नहीं होगा, उससे गैप डाउन में जो है थोड़ा सा गैप में जाके वो अपना ओपनिंग बनाएगा, ठीक है। तो गैप डाउन में जब ओपन होगा तो यहाँ पे सबसे पहले तो गैप अप में आपको डोजी बनते हुए दिखेगा, उसके डोजी के बाद जो कैंडल बनेगा वो गैप डाउन में आपको एक बेरिश कैंडल देखने के लिए मिलेगा। एंड जब बेरिश कैंडल का जो लो रहेगा ना वो जब भी ब्रेक करेगा, यहाँ पे नेक्स्ट जो आपका बेरिश कैंडल रहेगा जब भी यहाँ पे ब्रेक करेगा तो यहाँ आप सेल कर सकते हो, मतलब आपको यहाँ से पुट बाय करना होगा। एंड पुट यहाँ से बाय करोगे देखोगे एक लंबा सा नीचे जाएगा। अभी मैं आपको चार्ट पैटर्न में दिखाता हूँ, मार्केट में दिखाता हूँ, एकदम इसका जो रिजल्ट है ना धांसू रिजल्ट है भाई, इसको टोटल को मिला के इसे कहते हैं भाई इवनिंग स्टार, ठीक है। इवनिंग स्टार पैटर्न एक धांसू पैटर्न है, इसको अगर आप सही से नाप लेते हो ना तो भाई बिलीव मी यार आपके पैसे के छड़ी लग जाएंगे एंड डेफिनेटली मार्केट नीचे जाने वाला है, और थोड़ा नहीं बहुत ज़्यादा नीचे जाने वाला है, ठीक है। तो देखो ये जो होगा ना आपका अप ट्रेंड जो जा रहा था ना, 20 कैंडल को ज़रूर से फॉलो करना। अगर आप 5 मिनट का चार्ट देखो कि आप 10 मिनट का चार्ट देख रहे हो तो 20 कैंडल आप ज़रूर से फॉलो करना, क्योंकि यहाँ पे 20 कैंडल के बाद अगर बनेगा तो ही यहाँ पे बन पाएगा, नहीं तो नहीं बनेगा, क्योंकि इससे पहले बनेगा तो छोटा-छोटा मतलब ऊपर नीचे होता रहेगा, ठीक है ना गाइस। गाइस यहाँ पे मैं आ चुका हूँ मार्केट में और यहाँ देखोगे मार्केट जो है ना लगभग यहाँ तक डाउन में था। यहाँ देखो मार्केट खुलने के बाद थोड़ा सा यहाँ नीचे आया तो यहाँ तक मार्केट नीचे आ गया था। अब यहाँ से देख सकते हो आप जो मार्केट है ये बहुत ही ऊपर गया है, ठीक है, बहुत ऊपर गया है। अगर आप देखो यहाँ पॉइंट की बात करूँ 47,600 से लेकर यहाँ पे आ गया है 47,800, मतलब 200 की पॉइंट जो है यहाँ पे ऊपर जाने के बाद भाई क्या हुआ, यहाँ पे एक लंबा सा आप देखोगे, इसको मैं जूम करके आपको दिखाता हूँ, ये देखो एक लंबा सा भाई लंबा सा आपका बुलिश कैंडल बना एंड बुलिश कैंडल के बाद जो है यहाँ पे, हालांकि यहाँ पे आपको गैप अप देखने के लिए नहीं मिलेगा, अगर गैप अप देखने के लिए मिलेगा या फिर गैप डाउन देखने, गैप अप तो देखने के लिए नहीं मिला तो, लेकिन यहाँ पे गैप डाउन देखने के लिए मिला हमको, ठीक है। तो गैप अप गैप डाउन दोनों ही देखने को मिलेगा ना तो डेफिनेटली आई गारंटीड कि यहाँ पे आपको एक बड़ा सा मार्जिन मिलेगा, ठीक है। तो यहाँ देखो यहाँ पे जो बड़ा सा आपका बुलिश कैंडल है उसके बाद जो है ये डॉजी टाइप का हो सकता है, इसका बॉडी थोड़ा सा ज़्यादा बड़ा हो क्योंकि मैंने इसको जूम कर दिया है तो बहुत ज़्यादा बड़ा दिख रहा है, ठीक है। तो यहाँ देख सकते हो ये यहाँ तक गया था, वहाँ उसके बाद यहाँ पे इसने ख़त्म कर दिया, ठीक है, यहाँ पे ख़त्म किया। लेकिन उसके बाद गैप डाउन के बाद जो है अगला जो बुलिश कैंडल है मतलब बेयरिश कैंडल है वो यहाँ से स्टार्ट होता है एंड यहाँ पे भाई ख़त्म होता है आके, यहाँ पे इसका लो को यहाँ पे ब्रेक, ब्रेक करता है। यहाँ पे आप चाहो तो एंट्री ले सकते थे, ठीक है, यहाँ पे चाहो तो एंट्री ले सकते भाई। उसके बाद जो है यहाँ पे फिर से एक डोजी बना, लेकिन ये जो डोजी है ना ये फिर से मार्केट को टर्न करेगा, ऐसा नहीं है क्योंकि 20 कैंडल आपके बीच में होने, होने चाहिए। एंड भाई बहुत सारे आपको डोजी दिखेंगे, लेकिन 20 कैंडल का जो फॉर्मूला है ना वो आप ज़रूर से ध्यान में रखना, ठीक है। तो यहाँ पे देखो अगर आप यहाँ पे एंट्री लेते तो उसके बाद मैं आपको जूम आउट करके भी दिखाता हूँ। उसके बाद यहाँ पे मार्केट थोड़ा एडजस्ट किया, सीधा यहाँ पे ठहरा, उसके बाद ना बूम, तो इस तरीके से मार्केट नीचे गया ना। तो ये जो है मैं दो दिन पहले का चार्ट दिखा रहा हूँ, तो ये था भाई चार्ट पैटर्न में, आई होप आपको समझ आ गया होगा। एंड देखो जब आप एंट्री लोगे ना तो यहाँ पे समझ लो आप एंट्री लिया, लेकिन आप ना स्टॉप लॉस ज़रूर से लगाना ऊपर। यहाँ पे देखो ये जो है आपका क्या होगा, डोजी कॉइन का जो हाइट है ना वहाँ पे आपको स्टॉप लॉस लगाना है, क्योंकि ये अनब्रेकेबल है। यहाँ पे ये जो है ये डाउन मतलब अप ट्रेंड में ये अनब्रेकेबल है।
अनब्रेकेबल का मतलब जो है यहाँ पे इसके ऊपर इस वाले अप ट्रेंड में कोई भी कैंडल गया नहीं है हाई, ठीक है, ये ही सबसे हाई बना। तो यहाँ पे आपको स्टॉप लॉस लगाना है और यहाँ से अगर आप मार्केट में एंट्री लेते तो यहाँ से आप कितना पैसे कमाते, लेकिन इसके लिए आपको मतलब थोड़ा बहुत परीक्षा भी देना पड़ेगा, यहाँ पर आपको रुके रहना था, ठीक है ना guys. Dark cloud cover pattern, ठीक है। सो गाइस एक अप ट्रेंड मार्केट में चार्ट के ऊपर ही आपको एक बड़ा सा बुलिश कैंडल देखने के लिए मिलेगा। बुलिश कैंडल अच्छा खासा बड़ा होना चाहिए, ठीक है। एंड बुलिश कैंडल के इमीडिएट बाद ना आपको एक बेरिश कैंडल देखने के लिए मिलेगा, लेकिन जो बेरिश कैंडल आपका होगा उसका जो बॉडी का साइज होगा, देखो बॉडी की साइज की बात कर रहा हूं मैं, यहाँ पे शेडो की बात नहीं कर रहा। बॉडी की साइज जो है, जो पहला वाला आपका बुलिश कैंडल होगा उसका 50 टू 70 परसेंट कवर करना चाहिए। देखो 50 टू 70 परसेंट ही कवर करेगा, उससे ज़्यादा नहीं कवर करेगा। एक्चुअल में जो सेकंड कैंडल होगा ना वो पहले बुलिश में, मतलब बुलिश में ही ओपन होगा, उसके बाद क्या होगा, ऊपर जाने के बाद फिर से नीचे आके ये बेरिश कैंडल हो जाएगा, ठीक है। तो होगा ये कि इसका जो हाई होगा ना वो ये मतलब जो अप ट्रेंड होगा इसमें अनब्रेकेबल होना चाहिए, ठीक है। तो ये सिचुएशन आने के बाद इस वाले बेरिश कैंडल के बाद और एक छोटा सा या फिर बड़ा सा बेरिश कैंडल बनेगा एंड ये थर्ड कैंडल होगा इस वाले पैटर्न में। एंड थर्ड कैंडल में भी आपकी कंफर्मेशन नहीं है। फोर्थ कैंडल में जब भी आपका जो थर्ड कैंडल का लो है उसको ब्रेक करेगा यहाँ पे, तो यहाँ आप सेल कर सकते हो। यहाँ पे आपको अपना जो पीई मतलब पुट होता है ना, तो पुट को आप यहाँ से बाय कर सकते हो, मतलब यहाँ से आप शेयर को सेल कर सकते हो, ऑप्शन को सेल कर सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पे आप सेल करोगे, देखोगे एक अच्छा खासा नीचे जो है एक डाउन ट्रेंड में जा रहा है, मतलब डाउन में जाएगा। तो यहाँ अगर आप पुट को बाय करते हो डेफिनेटली आप फायदे में रहोगे। चलो इसको मैं आपको मार्केट में जाके दिखा देता हूँ। तो गाइस यहाँ पे आप देख सकते हो मैंने ग्रो एप्लीकेशन ओपन कर लिया है एंड मैं यहाँ पे आपको पांच मिनट का चार्ट दिखा रहा हूँ, ठीक है। पांच मिनट का चार्ट किसका दिखा रहा हूँ, निफ्टी फिफ्टी का। तो पांच मिनट का चार्ट में आप यहाँ पे देख सकते हो ये एक बहुत ही बड़ा अप ट्रेंड चल रहा था। आप देखो यहाँ बहुत ही बड़ा अप ट्रेंड था, ठीक है। यहाँ अप ट्रेंड में आपको ना यहाँ पे एक पैटर्न बनता हुआ दिखेगा। मैं, मैं आपको इसको जूम करके दिखाता हूँ। यहाँ पे देखो मैंने इसको जूम कर लिया है, ठीक है। अब यहाँ देख सकते हो एक पैटर्न बना भाई, यहाँ पे एक मतलब आते नीचे से आते ही यहाँ पे एक बुलिश कैंडल है। सबसे पहले आप एक बड़ा सा बुलिश कैंडल देख सकते हो, उसके बगल में ना आप देख सकते हो एक बेरिश कैंडल है। तो बेरिश कैंडल का हाई देख सकते हो, ये जो बुलिश कैंडल के हाई से भी ऊपर है, ठीक है। तो यहाँ पे हो सकता है इस वाले अप ट्रेंड में ये मतलब अनब्रेकेबल नहीं है, लेकिन फिर भी ये काम करेगा, फिर भी ये काम करेगा। और अगर अनब्रेकेबल होगा तो और भी काम करेगा। देखो मैं ना बहुत सारे केसेस में स्टॉप लॉस का यूज भी नहीं करता, आप डेफिनेटली यूज करना क्योंकि आपके जो लॉसेस हैं ना उसको थोड़ा सा घटाने के लिए, ठीक है। और उसके बाद एक डॉजी कॉइन बनता है, तो देखो भाई डॉजी कॉइन बनने के बाद जो है यहाँ पे थर्ड कैंडल का लो को इसने ब्रेक नहीं किया। जो फोर्थ हमारा कैंडल, जो फिफ्थ हमारा कैंडल बना वो उसने जो है जो थर्ड कैंडल है उसका लो को ब्रेक किया भाई, यहाँ पे देख सकते हो। तो यहाँ पे आप अपना सेल बना सकते हो, मतलब अपना पुट को यहाँ से बाई कर सकते हो। एंड अगर यहाँ आप पुट बाई करते ना तो देखो कितना नीचे आया भाई, कितना सारा नीचे आया। फिर और भी जूम आउट मेरे को करना पड़ेगा। तो देखो यहाँ से इतना सारा नीचे आया, 300 पॉइंट की गिरावट, ठीक है। तो इस तरीके से यहाँ पे ना आप एक बहुत ही बड़ा मार्जिन ले सकते थे। तो ये जो है बैंक निफ्टी में इतना बड़ा मार्जिन लेना मतलब आउटस्टैंडिंग बोला जाता है इसको। तो ये था भाई हमारा dark cloud curve pattern, bearish harami pattern. तो सिंपल सा यहाँ पे देखो एक अप ट्रेंड मार्केट जा रहा था, यहाँ ऊपर ये आपको एक बड़ा सा बुलिश कैंडल देखने के लिए मिलता है, ठीक है। बुलिश कैंडल के बिल्कुल बगल में आपको ना एक बियरिश कैंडल मिलेगा, ठीक है। तो सो भाई देखो जो सेकंड वाला जो बियरिश कैंडल आपका बनेगा ना, तो ये वाला बियरिश कैंडल पहले वाला बुलिश कैंडल का जो है बॉडी का ओनली 50% होना चाहिए, 50% से कम होगा तो तो डेफिनेटली हो ही जाएगा। हो सकता है कि यहाँ पे एक डोजी कॉइन दिखे तो डोजी कॉइन में भी आप यहाँ पे कंफर्मेशन कर सकते हो। तो देखो सबसे पहले आपको एक बड़ा सा बुलिश कैंडल, फिर जो है आपको एक छोटा सा अंडर 50% से भी कम उसके बॉडी के रेशियो होंगे, वो वाला एक बेरिश कैंडल बनेगा। एंड then जाके आपको और एक बेरिश कैंडल यहाँ पे देखने के लिए मिलेगा। थर्ड कैंडल के बाद जो फोर्थ कैंडल, जो थर्ड कैंडल का लो को जब भी ब्रेक करेगा उसके बाद यहाँ पे आपको एंट्री यहाँ पे मिलेगी, आप यहाँ से सेल कर सकते हो। एंड सेल करने के बाद यहाँ से आपके नीचे जा सकता है। हो सकता है यहाँ पे आपको और भी कैंडल्स दिखे, लेकिन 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 गाइस जहाँ पे जाके सेकंड वाला जो कैंडल रहेगा आपका उसका लो को ब्रेक करेगा, वहां पे अपना सेल बनाओ एंड आपको स्टॉप लॉस लगानी है। भाई जो पहला वाला बुलिश कैंडल रहेगा उसका जो हाई रहेगा ना वो देखोगे अप ट्रेंड मार्केट में सबसे ऊपर रहेगा, मतलब अनब्रेकेबल रहेगा। तो यहाँ पे आप स्टॉप लॉस लगा देना एंड नीचे यहाँ पे आप सेल कर लेना। उसके बाद देखोगे बूम करके मार्केट नीचे जाएगा। कैसे नीचे जाएगा मैं आपको एक चार्ट दिखाता हूं। तो गाइस यहाँ पे आप देख सकते हो एक हमको बेयरिश हरामी पैटर्न बनता हुआ दिख रहा है। यहाँ पे देखो भाई एक सबसे पहले यहाँ पे बड़ा सा एक बुलिश कैंडल, उसके साइड में एक छोटा सा जो है आपको रेड कैंडल मतलब बेरिश कैंडल, एंड फिर से जो है एक बेरिश कैंडल यहाँ पे देखने के लिए मिला। तो सबसे पहले देखो यहाँ पे इसका शेडो इस तक गया है, ठीक है। तो यहाँ पे ये रहा भाई आपका up trend market. Up trend market में इसका जो हाई है, जो बेरिश कैंडल का हाई है वो अनब्रेकेबल है, इसके ऊपर कोई भी कैंडल गया नहीं है। तो यहाँ पे आप अपना स्टॉप लॉस लगा दो। और यहाँ इसके बाद नेक्स्ट में जो ये कैंडल है रेड कैंडल, उसके साइड में और एक रेड कैंडल है। तो यहाँ थर्ड वाला जो रेड कैंडल है मतलब बेरिश कैंडल है, उसका लो को जब भी जो फोर्थ कैंडल है ब्रेक कर दिया तो यहाँ पे आप अपना सेल बना लेना। एंड यहाँ से देखो बूम करके थोड़ा सा नीचे गया है, तो यहाँ पे आप शॉर्ट सेलिंग भी कर सकते हो, या फिर जो यहाँ पे अच्छा खासा नीचे गया है तो इस तरीके से आप बियरिश हरामी की मतलब बियरिश हरामी पैटर्न का इस्तेमाल कर सकते हो। आप जो है इस तरीके का बियरिश हरामी पैटर्न देखते हो तो यहाँ पे एक स्ट्रॉन्ग सिग्नल आपको मिलता है कि यहाँ पे आप अपना पीई बाय कर सकते हो, मतलब पुट को बाय कर सकते हो। और यहाँ अगर आप पुट को बाय करते हो डेफिनेटली आपको एक अच्छा खासा profit देखने के लिए मिल जाएगा। अब गाइस यहाँ पे हम देखते हैं बेरिश एनगल्फिंग पैटर्न होता क्या है। पहले समझ लो कि यहाँ पे एक अप ट्रेंड मार्केट जा रहा था, यहाँ पे भाई एक आपको बुलिश कैंडल देखने के लिए मिला, ठीक है, ठीक है, बड़ा कॉइन बनता है। उसके बाद एक आपको बेरिश कैंडल देखने के लिए मिलेगा, लेकिन जो बेरिश कैंडल है ना वो नीचे से स्टार्ट होगा, ठीक है, नीचे से तो नहीं, यहाँ से मिडिल से स्टार्ट होगा एंड फिर पहले ऊपर जाएगा, एक हाई बनाएगा एंड वहां से फिर नीचे आके ना नीचे आके खत्म कर देगा, ठीक है। तो इस तरीके से क्या होगा, ये मतलब मिडिल से स्टार्ट हुआ, ऊपर गया, फिर नीचे आया, तो इस तरीके से ये एक बियरिश कैंडल ही बोला जाएगा, ठीक है। तो एक बड़ा सा आपको बियरिश कैंडल यहाँ पे देखने के लिए मिलेगा, ठीक है, जिसका जो है शैडो ऊपर की और बहुत सारा रहेगा, ठीक है। तो ये वाला बहुत ही बड़ा एक बेरिश कैंडल रहेगा, ये बियरिश कैंडल पूरा का पूरा ये वाला बुलिश कैंडल को खा जाएगा, ठीक है, एक तरह से एनगॉल्फ कर जाएगा, मतलब अपने अंदर समा सकता है, ठीक है। जो बियरिश कैंडल का बॉडी का साइज बहुत ही ज्यादा है in comparison to the bullish candle, पहला वाला बुलिश कैंडल, इसका जो हाई है ना वो हाई देखोगे इस वाले ट्रेंड में अनब्रेकेबल रहेगा। यहाँ पे अपना स्टॉप लॉस लगा देना एंड then इस वाले बुलिश कैंडल के बाद हो सकता है यहाँ पे एक डॉजी कॉइन बने, हो सकता है यहाँ पे बुलिश बने, हो सकता है यहाँ पे बियरिश बने, कुछ भी कैंडल यहाँ पे बन सकता है। हो सकता है आपको यहाँ पे मार्केट थोड़ा सा रजिस्ट करने जैसा दिखे, मतलब मार्केट जो है एक लेवल में जो है यहाँ पे कंटिन्यूअसली जाता हुआ दिखे आपको, हो सकता है ऐसा। देखो सात आठ कॉइन इस तरीके से जा सकता है। लेकिन जो थर्ड वाला बियरिश कैंडल रहेगा ना, इसका लो को जब भी यहाँ पे कोई भी बुलिश कैंडल इस वाले ट्रेंड में ब्रेक करेगा ना, मार्केट चाहे कितना दूर भी रजिस्ट कर सकता है, रजिस्ट करने के बाद जब ये थर्ड वाला बेरिश कैंडल था ना, इसका लो को जब भी ब्रेक करेगा तो यहाँ पे आप ना अपना सेल बनाना, ठीक है, यहाँ से अपना पुट बाई करना एंड यहाँ से देखोगे मार्केट नीचे जाएगा। मैं आपको अभी चार्ट में जाके दिखा देता हूँ, ठीक है। तो भाई इस वाले चार्ट में आप यहाँ पे एक देख सकते हो, ये इसको मैंने ओपन करा हुआ है, ये बेसिकली जो है निफ्टी फिफ्टी का चार्ट है। तो निफ्टी फिफ्टी का पाँच मिनट का चार्ट मैंने यहाँ पे ओपन करा हुआ है। इसको आप देखो, इसको मैं आपको जूम करके दिखा देता हूँ। यहाँ पे देखो, इसको मैंने जूम करा हुआ है, ठीक है। आपको अप ट्रेंड मार्केट दिखेगा, यहाँ पे आप थोड़ा सा देख लो पहले, ये रहा भाई अप ट्रेंड मार्केट, ठीक है ना गाइस। तो यहाँ तक यहाँ पे अप ट्रेंड मार्केट गया है। यहाँ पे एक देखो बुलिश कैंडल बना और उसके बाद यहाँ पे देख सकते हो एक बेयरिश कैंडल बना, बड़ा सा बेयरिश कैंडल बना। लेकिन जो बेयरिश कैंडल का जो मतलब जो हाई है ना वो थोड़ा सा बुलिश कैंडल से थोड़ा सा नीचे है, तो फिर भी यहाँ पे काम करेगा, ठीक है। फिर भी इस तरीके का आप देखते हो ना तो फिर भी यहाँ पे काम करेगा, ठीक है ना। क्योंकि क्विकली मेरे को एक पैटर्न, अच्छा खासा पैटर्न नहीं मिला, तो ये मैं आपको बता दे रहा हूँ। यहाँ देख सकते हो ये जो ये वाला बुलिश कैंडल है ना, बुलिश कैंडल थोड़ा सा ऊपर है आपके बेरिश कैंडल से, जो बेरिश कैंडल ने जिस बुलिश कैंडल को एनगॉल्फ किया, मतलब पूरा सा पूरा का पूरा खा गया ना, ये वाला बेरिश कैंडल का जो मतलब शेडो है ना वो ऊपर जाना चाहिए। तो यहाँ पे आपका स्टॉप लॉस रहेगा। एंड then देख सकते हो एक डोजी कॉइन बना एंड उसके बाद जो है थर्ड वाला कैंडल देख सकते हो एक बेरिश कैंडल बना, लेकिन उसके बाद वाला जो कैंडल है ना वो यहाँ पे बुलिश बनता हुआ फिर से, मतलब इसका जो थर्ड वाला जो कैंडल का लो है उसको किसी ने अभी तक ब्रेक नहीं किया। फोर्थ वाला कैंडल बुलिश बन जाता है, फिफ्थ वाला कैंडल यहाँ पे फिर से बेरिश बनता है लेकिन लो को ब्रेक नहीं करता। उसके बाद फिफ्थ वाला कैंडल यहाँ पे देख सकते हो थर्ड कैंडल का लो को ब्रेक कर दिया। तो यहाँ पे आप अपना सेल बनाओ एंड यहाँ से बूम करके मार्केट देखो किस तरीके से नीचे गया है। तो एक तरह से बहुत अच्छा खासा एक फॉल यहाँ पे भी देखने के लिए मिला। मैंने आपको समझाई है कौन सा पैटर्न आपको समझ नहीं आया, डेफिनेटली आप जो है मेरे को मैसेज कर सकते हो, डायरेक्ट मैसेज करो Instagram पे, Instagram पे फॉलो करो भाई, Instagram का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगा। एंड साथ साथ गाइस जो technical analysis है उसके लिए ये सारे वीडियोस मैं बना रहा हूं। तो candlestick pattern लिख के एक प्लेलिस्ट है हमारे चैनल पे, उसको देखो, आपको पूरा टेक्निकल नॉलेज समझ आ जाएगा। एंड साथ साथ गाइस इसके साथ साथ ना आपको खुद का एक्सपीरियंस भी बनाना पड़ेगा, जो कि हम कभी-कभी बीच-बीच में जो है मार्केट में लाइव ट्रेड करते हैं तो आपको वो भी दिखाएंगे। एंड भाई कैसे क्या करनी है, देखो सबसे बिगिनर के लिए सबसे अच्छा जो एप्लीकेशन है वो है भाई ऐप स्टॉक एंड ग्रो। तो ऐप स्टॉक एंड ग्रो का दोनों का ही लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया है, जल्दी से जल्दी वहां पे साइन अप करो। एंड भाई ग्रो के ऊपर आपको डिटेल वीडियो देखनी है, उस वाले वीडियो का लिंक भी डिस्क्रिप्शन में है। एंड भाई यहाँ पे क्लिक करके भी देख सकते हो एंड candlestick pattern का प्लेलिस्ट यहाँ पे देख सकते हो। Thank you very much, signing out.